पेड को हमारे फेट πουि बता जाता है क्या की उसे हम ऐसे हम लेते हैं वो नहींू होंगे तो कहां से होगे और हम सांस बे किसेगे तो उसको बचाये ज्यादा से ज्यादा फहला ओर अघए और यह संदर पैडे के वजधे से ही दुनिया कितना संदर दिखता है जितना हो सके, मतलब ट्री प्लांटिंग करो, पेड लगाओ, ठीक है ना, महा नदी में दिखिये, इतना संदर दिख रहा है, और वहां का दिखिये, जो जांगा लेना उस साइड पे, महा पर में कभी गया नहीं हूँ, पर बहुत ही अच्छा दिखाई देचा है, तो हलो दोस्तों, कैसे हो, आप लोग होप की सब अच्छे ही होंगे, और आज हम थोड़ा जा रहे हैं, कटक के चंडी मंदिर, यहां के प्रसिद्ध देवी मंदिर है, तो अभी हम थोड़ा ब्रिक्फास्ट नहीं किये हैं, पहले जाएंगे ब्रिक्फास्ट करेंगे, फिर जाएंगे मंदिर, तो चलिए शुरू करते हैं, एक ने व्लॉक, तो आप लोग देख रहे हैं, यह हमारा महानदी, तो महानदी के पास हम आये हुए हैं, यहां पे भी एक छोटा सा मंदिर है, तो इधर थोड़ा हम आये थे, भगवान जी के दसन के लिए, यहां पे शिप जी का मंदिर है, भगवान शिप जी का, और यहां भगवान विश तो यह जगह कितना काम अंक्वाइट है यह भी आप देख रहे होंगे बहुत ही सुन्दर जगह है और कुछ दिनों के ब्याद जब यहां पर कार्तिक पुर्णमी होगी कार्तिक पुर्णमी में जो हमारा चोटा-चोटा नाओ इसे बना के यहां पर उसको नदी में बहाते है है उसको चोटा-चोटा ओक कार्तिक पुर्णमी में हम इधर आएएंगे हमारा इसको बॉltते हैं है ठोगा भसा होंगा तो उसके बाद ही हमारा यहां का सबसे बड़ा मतलब 208 बालीजट्रा यहां पर बहौत सारा मतलब दुकान-बजर वाँ के बैढ़ता है तो बहुत सा इस बार का बालियत्रास एता, कैसा बालियत्रा होता है इवार eh मन्दिर देखिये कितना ही सुंदर है मंदर है जहां reckless होता हैं तो अभी चलते थोड़ा व्रिफस्ट कहने और यहां पर आसमान किफनी दिखाई देता है जह बहुत जया टिक्ष्यचा लगता है जुम आसमान पुरा क्लियर होता है ना हहें बहुत अच्छा भी बीबाता है तो अभी हम जा रहे हैं थोड़ा ब्लोग में दिखायता वही पे जाएंगे थोड़ा-फॉरा खालेंगे जाएंगे चंदीबंदि hack अ pilgrim खाला। करसे मैं,, अब ज़िए बता तब नवी और विटा है अब जाना एफ यह जब एफ जब लेया है लगमी का भी खतम भी हो गया है लगमी को लग दूख लग लगता है जल्दी जल्दी खतम कर दिया सबकुछ कि मुझ पाय टिए वेटकन दो है इस बाता है वेड भी नहीं है मेरे लिए आचुके है तो अभी खा रहते हैं बाग में थोड़ा रिक्कड करें अभी हम आचुके हैं चंडी बंदिल को हूँ पुल भी है रेडी है पुल अर्दरक्स भी पुल वाह, यह वाला कितना अच्छा लाइट लगा है, सुबे से रात में आने से यह बहुत अच्छा दिखाई देगा, नाओ से मासारा नी जा रहे हैं, और नाओ जो चला रहा है, वो कितना भाग्यवाने, जो कि मां को लेकर जा रहा है, नदी पार करा रहा है तो यहां पे पेव दो लेंगे थोड़ा, नाओ यूटोग देविला, नुगो जा ने, पुफल दवड़ दे, पुफल गड़ दे दे, पुफल गड़ दे, तो यह है माका टक चंडी मां को देख सकते हो यहां पे, और अंदर नहीं लेख सकते हैं, यहां पे मुबाईल आला नहीं अंदर तक मां कटक चंडी मंदिर का जो प्रभेजद्वार है, अभी वहां पे काम चल रहा है, तो मंदिर के दर्सन के बाद, जब हम लोट के आ रहे थे, तभी में प्रभेजद्वार को आया, तो उसका थोड़ा वीडियो लेने के लिए, क्यूंकि आपको दिखाना था कि प्रभेज द्वार कितना अच्छा से, मतलब कितना सुंदर दिखता है, आप देखिए द्वार से, और वहां पे जो चंडी माता की जो 16 जो स्वरूप होता है, वहां पे मूर्ती भी है, आप देखिए, तो ये मा भुबनेश्वरी दभी, मा मातांगी, मा नारायानी, मा मा बैस्नभी, मा उग्रतारा, मा जगधात्री, मा सोड़सी, मा राजराजस्वरी, मा हर्चंडी, मा गायत्री, उसके बाद मा बगलामुखी, मा महाकाली, मा महालक्ष्मी, और महासरस्थी, मा महिसा मर्दी, मा महिसा मर्दी, तो ये सोला रूप आप देख सकते हो, कैसा है मतलब, तो मतलब बहुत ही सुन्दार है, हमारा इंडू सास्त्र के अनुसार ये जो है ना, तो इसलिए कटक में चंडी बंदिर, बहुत दूर-दूर से लोग आते हैं देखने के लिए, क्यों अच्छी तरह से देखना और मैं भी सोला रूप इस देखा नहीं था, आप लोगों को दिखाया और मैं भी देख लिया, तो आज कोई अच्छा पुन्यकिया होगा तो ये सब देखने मिलिया, तो यही से हम प्रणाम करते हैं भगवान जी को और चलते हैं, अभी चलते हैं अब हम आचुके हैं घर, तो मंदिर का दस्टन हो गया, अभी थोड़ा रसोई होगा, अब ही अधिर मंदिर में कैसा लगा? मंदिर लग हो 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 ही बहुत मजा लग रहे हैं, अब ही किदर जा रहे हो? चड़ी पहन के? है तो अभी हम लच का रहे हैं तो अलु को जो चुला में ना थोड़ा जला के मतलब उसको प्राइ करके फ़रा आग में दिखा तो तो कला कला हो जाते ना उसको निकाल के फिल आलू का जो चोखा अलू अबिला थी और अलू टमाटर और प्याज लशन और बेगन नमक पूरा चोखा बनाके खाने में दो बता रहा हूं कि अजो भज्या या तरकारी वो जो भी सब बनाते हैं वो सब वेस्ट है अजा मतलब थोड़ा आग में थोड़ा फ्राइब राइए करके इसको खाऊ टेस्ट मस्त लग रहा है अलुका चोखा आलू, बेगन, प्यास, टमाटर और थोड़ा लंका थोड़ा मिर्ची फिर यह लखमी का फेबरेट पकाल वह तो हर रोज भाई पकाल खाता रहता है उसको टेस्ट लगता है आसान फाल जो भी और पक्खावा उसको जो भी हो पक्खल चाहिए ये दो दो डो ओ डहलोँ का वना यह वाद गानी इसमें और यह वाला टमाटर बहगन इसमें और थोड़ा हमारा सफ जो होता है कि आपक्ट वह थोड़ा ढल दिया तो वसकी सही investors में आए ता है तो गुल के थोड़ा आराम करने के बाद शाम चार बजे निकल गे श्वपिंगे ला हूा इसका है तो हील देनने को उसका इच्छा नहीं है कि कि वो बेन नहीं सकता है उसका बेड़ दर्द होड़ा है तो एक चपल खरित लेगे इधर है पकुगाई तो पड़ोशी हुआ करते थे अभी दड़ा दूद चले गए और जेपश्चे लिए फोगे डाने स marriage तには मिलने के नहीं बचे सद दटðा है खोडया है खोड़ा दो लिए। प्षुस कोई तर दील गया है तो अभी जलते हैं हम फॉड़ा हमारा और एक 2010 फोटो चळाया पर दियेते हमारा निआर्च का पॉटो निकालने के 맞는 के लिए पंद मेरा बनाए में कि देखते हैं अभी हमारा पर तो दिया गया है निखाला ही नहीं देखना पड़ेगा थोड़ा यह भी हमारा एक दोस्ट का ही निकल रहा है फोटो सेमी दीकोन कोफ़ा सब हुई है तो मैं आरच का फोटो दिया गवा था तो यह देखो कैसा आया है यहां पे है बड़े भावी और यहां पे छोटे भावी पीछे रहे गए है यहां पे तुरुप्ती भावी तो यहां पे फोटो निकाला है तो फोटो दीक रहे हैं यहां यह स्वंटेपूल का फोटो है यहां पे कीच वायत है यह निकाला है और पुकूल का और मेरा यह वाल तो थांक्यू भाई यह लखनी का इच्छा था यह वाला पट्रो निकालने के लिए अभी वह निकल गया है अभी वह भी देखके प्रागुडबुल हो चुका है अभी चलते हैं घर अभी चलते हैं घर अभी आ चुके हैं घर तो यह था आज का पूरे दिन का ब्लॉग तो ब्लॉग कैसा लग रहा है आप कमेंड में कमेंड के माधि हमसे जरूर बताइए और लाइक और सब्सक्राइब भी कर जिएगा क्योंकि नया नय चानल उपन हो रहा तो ठीक है मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर तब तक के लिए गुड़नाइट और टेक क्यार